नमस्कार, आज हम तीसरी कक्षा की हिंदी की पाठ्य पुस्तक वीणा के पाठ चौदह, Kisan Ki Hoshiyari के प्रश्न उत्तर करेंगे। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। पहला प्रश्न बातचीत के लिए, आपको अपनी कौन-कौन सी वस्तुएँ प्रिय हैं? तो उत्तर है, मुझे मेरे खिलौने, कपड़े, जूते और ड्राइंग की किताब प्रिय है। तो आपको अपनी कौन-कौन सी वस्तुएँ प्रिय हैं, इस प्रश्न के उत्तर में आप उन सभी वस्तुओं को यहाँ पर लिख सकते हैं। अगला प्रश्न, यदि आप भालू के स्थान पर होते तो किसान से क्या कहते? अगर मैं भालू के स्थान पर होता तो मैं किसान से कहता कि हम दोनों बरा-, मिलकर उपज को आधा-आधा बांटें, जिससे दोनों को बराबर का लाभ हो। कि अगर जो भी फसल होती अगर उसे आधा-आधा बांट लेते तो उससे क्या होता, दोनों को ही लाभ होता। प्रश्न तीन, प्रश्न तीन, आप किसान की चतुराई के बारे में क्या सोचते हैं? किसान बहुत चतुर था, उसने भालू की हर चाल का सामना होशियारी से किया और खुद को नुकसान से बचाया। अगला प्रश्न, सोचिए और लिखिए। किसान ने भालू से बचने के लिए उससे क्या कहा? किसान ने कहा, मुझे क्यों मारते हो, उपज होने दो, जो कहोगे वही खिलाऊँगा। कि मुझे क्यों मारते हो, फसल होने दो, फिर तुम जो कहोगे वही तुम्हें खिलाऊँगा। प्रश्न दो, भालू ने दूसरी बार नीचे की उपज क्यों मांगी? भालू ने दूसरी बार नीचे की उपज इसलिए मांगी क्योंकि पहली फसल में किसान के हाथ आलू आए और भालू को उसके पत्ते ही खाने को मिले, जिससे भालू चिढ़ गया। क्यों मांग, भालू ने दूसरी बार नीचे की उपज क्यों इसलिए मांगी क्योंकि पहली फसल में किसान के हाथ आलू आए, क्योंकि आलू जो होते हैं वो ज़मीन के नीचे होते हैं, ठीक है, और पत, उसके पत्ते जो होते हैं ज़मीन के ऊपर। तो भालू को क्या मिले, ज़मीन के ऊपर की फसल यानी कि पत्ते, और किसान को मिले ज़मीन के नीचे की यानी कि आलू, ठीक है। तो इस बार भालू ने क्या सोचा, उसने सोचा कि इस बार नीचे की उपज उसके लिए फ़ायदेमंद होगी। अंत में किसान ने बुद्धिमत्ता कैसे दिखाई? अंत में किसान ने गन्ना बो दिया, जिसमें ऊपर और नीचे दोनों हिस्से बेकार थे, कि ज़मीन के नीचे वाला भी और ज़मीन के ऊपर वाला भी जो हिस्सा होता है वो गन्ने का क्या होता है, बेकार होता है, किसी काम का नहीं होता, और जो बीच का हिस्सा होता है वही उपयोगी होता है।
जिससे किसान को फायदा हुआ और भालू को मिले पत्ते और जड़ें। भालू फिर चकरा गया, क्योंकि बीज का हिस्सा क्या था उसका? गन्ना था, और ऊपर नीचे के बेकार थे पत्ते और जड़ें। तो भालू को मिले पत्ते और जड़ें और किसान को मिला गन्ना। तो इस प्रकार अंत में किसान ने अपनी बुद्धिमत्ता दिखाई। प्रश्न चार, आप किसान के स्थान पर होते तो क्या करते? अगर मैं किसान के स्थान पर होता तो मैं भी ऐसी फसलें बोता जिससे मुझे लाभ हो और भालू को कम से कम हिस्सा मिले। अगला प्रश्न है भाषा की बात। उचित विराम चिन्ह दिए गए खानों में लिखिए। भालू किसान पर झपटा, तो इसमें क्या आएगा विराम चिन्ह? वाक्य के अंत में पूर्ण विराम। मुझे क्यों मारते हो, ये प्रश्न पूछा गया है कि मुझे क्यों मारते हो, तो प्रश्नवाचक चिन्ह आएगा। उपज आई तो भालू को पत्ते खाने को मिले, वाक्य खत्म, पूर्ण विराम। हम यह काम कैसे करेंगे, कैसे आ गया है तो यानी कि प्रश्न पूछा गया है, जैसे यहाँ पर क्यों आया था यानी प्रश्न पूछा गया है, तो हम यह काम कैसे करेंगे, तो यहाँ पर आएगा प्रश्नवाचक चिन्ह। किसान को मिले चमकीले गेहूं, वाक्य खत्म यानी पूर्ण विराम। ठीक है, तो इस तरह से हमें विराम चिन्ह लगाना था। प्रश्न दो, दिए गए मुहावरों के अर्थ लिखकर उनका वाक्यों में प्रयोग कीजिए। तो मुहावरा है पाठ पढ़ाना। पाठ पढ़ाना का अर्थ होता है किसी को सबक सिखाना, किसी को सबक सिखाना। तो इसका वाक्य में प्रयोग करना है, जैसे हम लिख सकते हैं किसान ने भालू को अच्छा पाठ पढ़ाया, अच्छा पाठ पढ़ाया। ठीक है, अगला मुहावरा है सिर चकराना, यानी कुछ समझ ना आना, कुछ समझ ना आना। तो इसका वाक्य बना सकते हैं हम, किसान की होशियारी देखकर, किसान की होशियारी देखकर भालू, भालू का सिर चकरा गया। ठीक है, अगला प्रश्न है कहानी से आगे। यदि भालू आगे भी हार न मानता तो किसान क्या करता, कल्पना करके बताइए। अगर भालू हार ना मानता तो किसान फिर से कोई नई चतुराई से उसे मात दे देता। वह कोई और ऐसी फसल बोता जिसमें ऊपर और नीचे दोनों हिस्से बेकार हों। ठीक है, तो अगर भालू जो है हार नहीं मानता तो हो सकता था किसान या तो फिर वो दोबारा से कोई अपनी मांग करता कि मुझे ऐसी फसल चाहिए ऊपर की नीचे की, ठीक है। और किसान क्या करता, फिर से कोई ना कोई अपने दिमाग से अपनी होशियारी से उसे हरा देता और ऐसी फसल बोता जिससे उसे कुछ ना मिलता। आपके अनुसार उपज पर अधिकार किसान का होना चाहिए था या भालू का? कि फसल पर किसका अधिकार होना चाहिए, किसान का या भालू का? तो मेरे अनुसार उपज पर अधिकार किसान का होना चाहिए था, क्योंकि उसने मेहनत की थी और फसल उगाई थी। सही बात है, किसान ने ही सारी मेहनत करी, खेत जोता, ठीक है, फसल उगाई, तो फसल पर अधिकार किसका होना चाहिए, किसान का ही होना चाहिए। अगला प्रश्न, वर्ग पहेली। चित्रों को पहचानिए और उनके नाम वर्ग पहेली में से ढूंढकर नीचे लिखिए। ठीक है, तो हमें यहाँ पर चित्र दिए गए हैं, जैसे यहाँ से शुरू करते हैं, शेर। शेर का चित्र दिया गया है तो शेर यहाँ पर दिया गया है। ठीक है, ये है केला, ये देखिए केला हो गया। बंदर, ये घोड़ा है तो घोड़े को ढूंढते हैं कहाँ लिखा है, ये रहा घोड़ा। ठीक है, खरगोश, खरगोश, ख ख, ये रहा। ठीक है, खीरा, खीरा, ये रहा। फिर है मछली, मछली सबसे लास्ट में। ये है गाय का चित्र, गाय। मूली, मूली। हाथी, हाथी। हिरन, ये रहा हिरन। आम, आम, ये रहा। ठीक है, सभी हमें मिल गए। अब हमें क्या करना है, इन्हें यहाँ नीचे लिखना है। जैसे उदाहरण दिया गया घोड़ा, बंदर, ठीक है, घोड़ा, बंदर, केला, शेर, आम, हिरन, हाथी, मूली, गाय, मछली, खरगोश, खीरा, ठीक है। अगला प्रश्न, आनंद के लिए किसको क्या खाना अच्छा लगता है पहचानिए। तो यहाँ पर चित्र दिए गए हैं, गाय का, भालू का, ये लड़की दी गई है, बिल्ली और तोते का चित्र, ठीक है। तो शहद और फल, सबसे पहला क्या है? शहद और फल। तो ये किसे खाना पसंद है? ये है भालू को, तो इसका इससे मिलान कर देंगे, ठीक है। हरी मिर्च, मीठे फल कौन खाता है? तोता। हरी घास और भूसी, गाय। दूध मलाई किसे खाना पसंद है? बिल्ली को। और पौष्टिक और संतुलित भोजन कौन खाएगा? ये लड़की यानी मनुष्य खाएंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है, आपके घर में जितने भी साग आते हैं उन्हें वर्गीकृत कीजिए, यानी कि जितने भी सब्जियां आती हैं, साग आते हैं, तो हमें उनको यहाँ पर लिखना है। जैसे साग वर्गीकरण का आधार दिया गया है कि भूमि के नीचे पैदा होने वाले कौन कौन से साग हैं। जैसे आलू दिया गया है उदाहरण, जो भूमि के ज़मीन के नीचे पैदा होते हैं, आलू हो गया, मूली हो गया, गाजर हो गया, तो ये सभी ज़मीन के नीचे पैदा होते हैं। अब दूसरा है पत्ते के रूप में खाए जाने वाले, पत्ते के रूप में जिनके पत्ते खाते हैं हम, पालक हो गया, सरसों हो गया, मेथी हो गया, ठीक है। फल के रूप में उगने वाले, जो फल के रूप में उगते हैं, टमाटर, खीरा, ककड़ी। फली के रूप में खाए जाने वाले, फली के रूप में क्या क्या खाते हैं? मटर खाते हैं, सेम हो गया, सेम की फली, लोबिया।
ठीक है, इस तरह से लिखना है। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न कुछ नया करें। कल्पना कीजिए कि कहानी वाला भालू आपके स्कूल में आया है, आप भालू से क्या बातचीत करेंगे? ठीक है, ये चित्र में दिखाया गया है, ये भालू है और ये दो बच्चे बैठे हैं और भालू जो है आपके स्कूल में आया है, तो आप और भालू के बीच में क्या बातचीत हुई वही हमें लिखना है। जैसे आपसे शुरुआत होती है, आप कहते हैं, नमस्ते भालू, आज आप हमारे स्कूल में क्या कर रहे हो? भालू कहता है, मैं तो तुम्हें अपना नाच दिखाने आया हूँ। फिर आप कहते हैं, फिर तो आज बहुत ही मज़ा आ जाएगा, मज़ा आएगा। भालू कहता है, लेकिन मैं तुम्हें अपना नाच तभी दिखाऊंगा जब तुम मुझे पढ़ना सिखाओगे। आप कहते हैं, कोई बात नहीं, हम आपको किताबें पढ़ना सिखा देंगे। तो ये बातचीत आपके और भालू के बीच हो सकती है। अगला प्रश्न, मेरी चित्रकारी। भालू का एक सुंदर चित्र बनाकर उसमें मन चाहे रंग भरिए। तो आपको यहाँ जो जगह दी गई है यहाँ पर आपको क्या करना है, भालू का एक सुंदर चित्र बनाना है और उसमें अपनी पसंद का कोई सा भी रंग आपको भरना है। ठीक है, इस तरह से आप भालू का चित्र बना सकते हैं और इसमें आप अपनी पसंद का रंग भी भर सकते हैं। अगला प्रश्न, झटपट कहिए। इसमें आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ आपको फटाफट से जल्दी जल्दी इसे बोलना है। तो आइए बोलते हैं। ऊंट ऊंचा ऊंचा ऊंट, ऊंची ऊंट की पीठ, पीठ ऊंची पूंछ भी ऊंची, ऊंची पूंछ ऊंचा ऊंट। ठीक है, तो इसे आपको झटपट बोलना है। एक बार दोबारा बोलते हैं। ऊंट ऊंचा ऊंचा ऊंट, ऊंची ऊंट की पीठ, पीठ ऊंची पूंछ भी ऊंची, ऊंची पूंछ ऊंचा ऊंट। तो इसे बोलने का, फटाफट बोलने का प्रयास आप अवश्य कीजिएगा। आशा करती हूँ आपको इस पाठ के सभी प्रश्न अच्छे से समझ में आ गए होंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।